दोस्तों, आज हम एक्सप्लेन करने वाले हैं Duranga 2 वेब सीरीज के आगे के एपिसोड्स को, जो कि एक Murder mystery web series है और इसकी डिमांड हर कोई कर रहा था। अगर आप इसके पहले की कहानी देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। आप दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो को भी लाइक कर दीजिए। अब चलिए कहानी शुरू करते हैं। तो एपिसोड थ्री की शुरुआत में हम फ्लैशबैक में बाला बाणे के साथ समित पटेल को देखते हैं, जो कि आज गोपू से मटेरियल यानी एक लड़की लेने आए थे। फिर वह मटेरियल लेते हैं और कार में रखकर अपने साथ ले जाते हैं। इसके बाद रात के समय एक लड़की बीच जंगल में बंधी पड़ी थी और जब वो वहाँ से भागने के लिए आगे बढ़ती है तभी कोई उसके ऊपर मछली पकड़ने वाला जाल डाल देता है और हम समझ जाते हैं कि ये कोई और नहीं बल्कि बाला बाणे ने ही किया होगा। इसके बाद सीन प्रेजेंट में आता है, जहां ईरा और उसके साथ ही हॉस्पिटल की सीसीटीवी फुटेज देख रहे थे। उसमें एक आदमी खूनी का ही पीछा कर रहा था। यह देखकर ईरा कहती है कि यानी कोई और भी है जो बाला बाणे के साथी को ढूंढना चाहता है। तभी वहां पर उनके हेड आते हैं और उन पर भड़कने लगते हैं कि तुम्हारे अंडर कोई आकर विटनेस को मारकर चला गया और तुम सब कुछ भी नहीं कर पाए। यह कहकर उनके सर ईरा से ये केस ले लेते हैं और कहते हैं कि इसे अब मैं ही संभालूंगा। लेकिन ईरा सर को किसी तरह से मनाती है और उसके सर कहते हैं कि चलो ठीक है, चार दिन देता हूँ, उसके बाद मैं कुछ भी नहीं सुनूंगा। इधर हम अभिषेक को देखते हैं जो कि अपनी एंजाइटी कम करने के लिए मेडिटेशन की वीडियो देखकर मेडिटेट कर रहा था, लेकिन फिर भी उसको बार बार वही बाला बाणे की सीटी सुनाई दे रही थी, जिससे वो परेशान हो जाता है। फिर अभिषेक अपनी बहन प्राची से मिलता है और पूछता है कि क्या आपको बाबा की सीटी याद है? तब प्राची कहती है कि वो डरावनी आवाज में कैसे भूल सकती हूँ। अभिषेक कहता है कि शायद जब भी बाबा किसी नई औरत को मारकर उसका नाखून निकाल लेते थे तब वो खुशी से ये सीटी बजाते थे और उस आदमी ने तो बाबा के स्टाइल में ही उस लड़की को मारा था और जाते समय वही सीटी भी बजा रहा था। प्राची कहती है कि फिर तो वही होगा हमारे बाबा का साथी। अभिषेक कहता है कि उसे अब मैं तो पकड़ के ही रहूंगा, जिसके लिए पहले मुझे गोपू को ढूंढना होगा, और वो वहाँ से चला जाता है। इधर समित अपनी माँ के सामने मासूम बनने का ढोंग कर रहा था कि मुझे आज भी बाला बाणे के सपने आते हैं और डर लगता है। असल में समित पटेल की माँ को यही लगता है कि उसका बेटा तो शरीफ है, बस बाला बाणे ने ही उससे ये गलत काम करवाए थे। फिर समित कहता है कि वो आन्या से मिलने के बाद मुझे बहुत अच्छा लगता है, क्या मैं एक बार कनाडा जाने से पहले उससे मिल सकता हूँ? ये सुनकर उसकी माँ घबराने लगती है क्योंकि अभिषेक ने तो उसके परिवार से दूर रहने के लिए कहा था। तब समित अपनी माँ को इमोशनल ब्लैकमेल करने लगता है और उसकी माँ कहती है कि ठीक है, मैं अभिषेक से बात करूंगी इस बारे में। इसके बाद अब मिसेस पटेल अभिषेक के पास आती है और उससे बहुत प्यार से बात करती है। फिर कहती है कि समित आन्या से एक बार मिलना चाहता है। यह सुनते ही अभिषेक भड़क जाता है, लेकिन उसकी माँ कहती है कि एक बार मिलने दो ना मेरे लिए, क्योंकि चार दिन बाद वो तो कनाडा चला ही जाएगा। और अभिषेक कहता है कि ठीक है, लेकिन ये मीटिंग मेरे सामने होगी। अब हमें सिन्हा और उसकी बीवी को दिखाते हैं जो हेड से पूछ रहे थे कि हमारा बेटा कब मिलेगा। तभी ऑफिस में वही किन्नर आती है जिसे निखिल ने बच्चे को ढूंढने के लिए कहा था।
और वो बताती है कि आपके बेटे को कल ही एक चरस बेचने वाले आदमी के साथ जाते देखा गया था, जिसके बाद निखिल उनसे जाकर पूछता है कि वो जगह कहाँ थी, तो वो बताते हैं कि केवलराम एस्टेट। इधर अभिषेक भी विकास के कहने पर केवलराम एस्टेट ही पहुंच जाता है, क्योंकि विकास ने बताया था कि गोपू वहाँ अपनी एक एजेंसी चलाता है। यहाँ हम प्राची को विकास के साथ ही देखते हैं, जहाँ वो कहती है कि मैं अभिषेक की हेल्प करना चाहती हूँ और तुम इसमें मेरी मदद करो। और विकास भी झट से मान जाता है कि हाँ, तुम्हारे लिए तो मैं कुछ भी करूंगा। लेकिन प्राची सब जानते हुए भी ऐसे रिएक्ट करती है जैसे उसे पता ही नहीं है कि विकास उसे पसंद करता है। अब आगे विकास पूछता है कि तुम्हें अपने बाबा के साथी का चेहरा तो याद ही होगा, लेकिन प्राची कहती है कि मुझे तो ये भी नहीं पता कि मैंने उसका चेहरा देखा भी था या नहीं, क्योंकि मैं सब कुछ भूल गई हूँ। तब विकास कहता है कि हिप्नोथेरेपी से छुपी हुई यादें याद आ जाती हैं और प्राची सोचने लग जाती है कि वो कराए या ना कराए, क्योंकि इससे तो उसकी सारी पुरानी यादें ताजा हो जाएंगी। इधर अभिषेक गोपू की एजेंसी में पहुंच ही जाता है और वहाँ जाकर वो कहता है कि मुझे गोपू से मिलना है। तब वहाँ बैठी लेडी और एक आदमी उसी को देखने लगते हैं। फिर अभिषेक कहता है कि उसे बोलना बाला बाणे का बेटा अभिषेक बाणे ही मिलना चाहता है और वो एक पर्चे पर अपना नंबर लिखकर वहाँ खड़े आदमी को देकर कहता है कि मटेरियल चाहिए। आप जैसे अभिषेक वहाँ से जाने के लिए अपनी बाइक पर बैठता है, तभी उसे पीछे से निखिल पकड़ लेता है और कहता है कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो। तो वो कहता है कि मैं गलत एड्रेस पे आ गया था, मुझे तो कहीं और जाना था। इधर अब विकास प्राची को हिप्नोथेरेपी के लिए ले आता है और प्राची आंखें बंद करके अपने पास्ट में जाती है। तब सीन फ्लैशबैक में जाता है जहाँ प्राची अपने बाबा और अभिषेक को खाना दे रही थी और जैसे ही वो अपने लिए खाना निकालती है, बाला बाणे कहता है कि तू हम मर्दों के साथ बैठकर खाना नहीं खाएगी और वो उसकी प्लेट पर लात मार देता है। यह देखकर अभिषेक भी अपने बाबा को कुछ नहीं कह पाता, क्योंकि उसके बाबा थे तो खतरनाक ही। अब प्रेजेंट में प्राची एकदम से होश में आती है और उसे डर के मारे अपने बाबा बाला बाणे नजर आने लगते हैं और वो बीच सेशन में ही वहाँ से भाग जाती है। यहाँ जब अभिषेक घर पर ईरा और आन्या के साथ था, तब उसे अननोन नंबर से कॉल आता है और सामने था गोपू। तब वो कहता है कि मैं थोड़ी देर में मुंबई आ रहा हूँ, तभी मिलते हैं। और यहाँ से अभिषेक कोई बहाना बनाकर निकल जाता है। थोड़ी देर बाद ईरा पर देव साहनी यानी असली समित का कॉल आता है, जो उससे पूछता है कि क्या मैं आज आपकी बेटी के साथ खेल सकता हूँ, क्योंकि आज मैं फ्री हूँ। और ईरा भी हाँ कर देती है। ईरा साथ ही अभिषेक की लोकेशन भी ट्रेस करती है कि वो जा कहाँ रहा है, क्योंकि उसने अभिषेक की वॉच में ट्रेकर जो लगा रखा था। अब अभिषेक गोपू से मिलता है, जहाँ वो सीधा मटेरियल मांगता है और गोपू वहाँ बैठी बुलबुल से उसे आइटम की फोटोज दिखाने के लिए कहता है। तब अभिषेक एक लड़की पे हाथ रखता है और गोपू उसे पांच लाख रुपए रेट बताता है। फिर अभिषेक उसके कैलकुलेटर में एक और जीरो बढ़ाकर कहता है कि मैं तुझे इतना पैसा दूंगा, यानी पचास लाख रुपए, लेकिन तू मुझे साथ में ये भी बता कि मेरे बाबा का साथीदार कौन था। तब गोपू उसे एक फोन देता है और कहता है कि चौबीस घंटे बाद तुझे इस पे मैसेज मिल जाएगा, जिसमें कब और कहाँ आना है सब लिखा होगा। मैं तुझे मटेरियल और इन्फॉर्मेशन दोनों मिलेंगी। इधर आन्या देव साहनी के साथ खेल रही थी, तब वो उसे अपनी बातों में फंसा कर कहता है कि मुझे अपना कोई सीक्रेट बताओ। और आन्या कहती है कि मेरी दादी का एक नेल बॉक्स है जो मेरी फ्लावर पोट में रखा है। तभी वहाँ अभिषेक आता है और अन्या उसे दिखाते है कि देव अंकल ने खेल खेल में मेरा प्रोजेक्ट भी रेडी करवा दिया। देव साहनी से गुस्से में अभिषेक कहता है कि आपने ये गलत बनाया है और वो देव साहनी से कहता है कि चलो मेरी वर्कशॉप पे सही कैसे बनता है दिखाता हूँ। तब ईरा कहती है कि हाँ आप जाओ, मैं कॉफी लेकर आती हूँ। अब जैसे ये दोनों नीचे जाते हैं तब अभिषेक समित को पकड़कर उसे पीटने वाला होता है। तब समित मासूम बनते हुए कहता है कि मैं तो बस आन्या को लास्ट टाइम देखने आया था, क्योंकि अब मैं कनाडा चला जाऊंगा। तभी समित ईरा को आते हुए देख लेता है और वो जानबूझकर अपना गला अभिषेक से दबाने लगता है, जिसके बाद वो खुद ही पीछे गिरता है और आन्या का प्रोजेक्ट भी टूट जाता है। लेकिन ये देखकर ईरा और आन्या को लगता है कि सारी गलती अभिषेक की है। तभी समित अपना हाथ जानबूझकर जख्मी करता है और बाथरूम जाने के बहाने आन्या के रूम से वो नेल बॉक्स उठा लेता है और फिर वो घर से चला जाता है। अब समित अपने घर पर उस नेल बॉक्स में उस केटी के नाखून भी रखता है और वही सीटी बजाता है जो उसने बाला बाने से सीखी थी। और हम देखते हैं कि ये सब करते हुए उसे नर्स दरवाजे के लॉक से झांक रही थी, लेकिन तभी समित को पता चल जाता है और वो नर्स को कहता है कि तुम मुझसे थोड़ा संभल कर रहना। अब इधर अभिषेक अन्या को उसका प्रोजेक्ट बना कर देता है, लेकिन ईरा और अन्या उससे अभी भी नाराज थे। इसके बाद निखिल के पास वही बूढ़ी औरत का फोन आता है जिसके घर से छह महीने पहले अभिषेक बाणे की फोटो विक्टर लेकर भाग गया था। तब वहाँ पर विकास का एक रिकॉर्डर भी गिर गया था। अब वह बताती है कि उसे एक रिकॉर्डर मिला है और निखिल कहता है कि ठीक है मैं लेने आ रहा हूँ। वहीं अब देव सहाने ईरा से मिलने आता है और उसके कैबिन में झांकने लगता है। वहीं पर उसे केस के सारे लोगों के बारे में पता चलता है। अब ईरा वहाँ आती है तो वो कहता है कि कल के लिए सॉरी और अब मैं यहाँ से जा रहा हूँ तो बाय बोलने आया था, और वो वहाँ से चला जाता है। लेकिन हमें पता चलता है कि उसने कैबिन से विकास और प्राची की फोटोज देख ली थी, यानी कि अब उसका अगला टारगेट प्राची ही हो सकती है। यहीं पर एपिसोड थ्री खत्म होता है। एपिसोड फोर की शुरुआत में हमें वही फ्लैशबैक दिखाते हैं जब जंगल में भाग रही लड़की पर मछली का जाल फेंका गया था और वह बाला बाणे और समित पटेल ने ही फेंका था। तब समित पूछता है कि आप इसे भागने क्यों दे रहे थे, तो बाला बाणे कहता है कि तड़पाने में तो मजा है, और फिर वो उस लड़की की एड़ी काट देता है, यह कहकर कि अब ये भाग नहीं पाएगी। फिर वो उसके नाखून निकालता है और नेट से गला घोट कर उसे जान से मार देता है। यह देखकर समित पटेल को बहुत ही ज्यादा मजा आता है और एक्साइटमेंट में वो अपनी उंगली चबाने लगता है। इसके बाद ये लोग लाश को पानी में फेंक देते हैं और दोनों साइको बैठकर सीटी बजाते हुए नाखून को साफ करके अपने पास रख लेते हैं। अब कहानी प्रेजेंट में आती है जहां विकास प्राची को लेने आता है और वो दोनों निकल जाते हैं। और हम देखते हैं कि इन दोनों पर समित पटेल भी नजर रख रहा था और वो देखता है कि प्राची तो हिप्नोथेरेपी के लिए गई है। इधर हम डॉक्टर पटेल को देखते हैं जिनसे अभिषेक पचास लाख रुपए मांगता है। तब वो कहता है कि तुम्हें इतना पैसे की जरूरत क्यों है। अभिषेक कहता है कि मैं इससे आजादी खरीदूंगा जिससे समित और मैं आजाद हो पाएंगे। यह सुनकर डॉक्टर पटेल उसे पैसे देने के लिए मान जाते हैं। यहाँ प्राची अब दोबारा हिप्नोथेरेपी में अपने पास्ट में जाती है जहाँ उससे मिलने वही बाबा का साथी आता है और उसे उसके हाथ का नाखून छिला हुआ और हाथ में एसआरआई का बैंड दिखता है। तभी प्राची की आंख खुलती है और वो कुछ सोचकर बाहर आ जाती है। बाहर वो विकास से कहती है कि अब हम उस साथी से कुछ ही कदम दूर हैं और हम देखते हैं कि ये तो समित पटेल ने भी सुन लिया है जो वहाँ चुपचाप खड़ा था। अब यहाँ ऑफिस में ईरा को उसका जूनियर बताता है कि जो नंबर एक्टिव हुआ था वो किसी रूपाली सलगांवकर का है, जो कि एम्प्लॉयमेंट एजेंसी चलाती है औरतों को नौकरी दिलाने के लिए, और रोजी भी तो नौकरी ही ढूंढ रही थी। इसके बाद अब ईरा दूसरे नाम से रूपाली को फोन करती है और कहती है कि मैडम मुझे नौकरी की सख्त जरूरत है। सामने से रूपाली पूछती है कि तुम्हारे घर में कौन कौन है, तो ईरा कहती है कि मैं तो अनाथ हूँ। तो ये सुनकर वो औरत कहती है कि हाँ नौकरी मिल जाएगी, और वो ईरा से पूछती है कि बता कहाँ मिलने आऊँ, और फिर ईरा उसे एक जगह का एड्रेस दे देती है। इसके बाद ईरा भेष बदल कर एक नॉर्मल लड़की बन जाती है जो दिखने में जरूरतमंद लगे। ईरा अपने माइक से निखिल को बताती है कि जैसे ही मैं रोजी का नाम लूंगी सब आ जाना। अब थोड़ी देर बाद वो रूपाली वहाँ ईरा से मिलने आती है और हम देखते हैं कि ये तो वही बुलबुल है जो गोपू के साथ लड़कियों की फोटो दिखा रही थी। तब वो आकर ईरा से पूछताछ करने लगती है और फिर कहती है कि नौकरी तो है लेकिन इलीगल है, और ईरा कहती है कि हाँ मैं कर लूंगी। फिर ईरा कहती है कि मुझे तेरा नंबर रोजी तेलकर ने दिया था। यह सुनते ही बुलबुल के होश उड़ जाते हैं और पुलिस भी उसे कमरे में घेर लेती है। तब वो ईरा को धक्का देकर बालकनी से ही कूद जाती है और फिर वो वहाँ से भागने लगती है, पर उसी समय एक वो आती गाड़ी से टकरा जाती है और मर जाती है। अब अगले सीन में मीडिया ईरा और उसके हेड को कसूरवार ठहरा रही थी, लेकिन ईरा कहती है कि मुझ पर इंक्वायरी चल रही है, जो कुछ भी सामने आएगा पता चल जाएगा। फिर ईरा के सर कहते हैं कि अब तुम्हारे पास केवल बहत्तर घंटे हैं केस सॉल्व करने के लिए, वरना तुम जानती हो मैं क्या करूंगा। इधर गोपू बुलबुल के मरने के बाद बहुत परेशान हो जाता है और हमें पता चलता है कि बुलबुल गोपू की बहन थी। अब जैसे ही गोपू कहता है कि बुलबुल एक नंबर की उल्लू थी जो ऊपर से कूद गई, यह सुनते उसका एक आदमी हंस जाता है। तब गोपू हंसते हुए उसके पास आता है और चाकू के एक ही वार से उसे मार देता है, यानी गोपू भी कुछ कम नहीं है खून खराबे में। इधर निखिल किसी से फोन पर बात करता है कि तू किसी भी हाल में वो फाइल रिकवर करके दे, क्योंकि वो बहुत जरूरी फाइल है, और हम समझ जाते हैं कि वो उसी रिकॉर्डर की बात कर रहा था। वहीं थोड़ी देर बाद ईरा पर अननोन नंबर से कॉल आता है और वो आवाज बदल के कहता है कि मैं अभिषेक बाणे बोल रहा हूँ। तब अभिषेक बताता है कि जो औरत मरी थी वो बुलबुल थी, गोपाल उर्फ गोपू की बहन। साथ ही वो बताता है कि ये गोपाल सारंगवाड़ी केस में इन्वॉल्व रह चुका है और वो इस समय एक एजेंसी चलाता है। फिर अभिषेक कहता है कि पहले तुम ये सब कंफर्म कर लो और भरोसा हो जाए तो मैं दोबारा कॉल करूंगा। तब निखिल कहता है कि हाँ मैं उसकी एजेंसी के पास इंक्वायरी के लिए गया था सिन्हा के बेटे के केस में, यानी हो सकता है कि गोपाल का सिन्हा के केस से भी कुछ लेना देना हो। आप थोड़ी देर बाद ईरा का जूनियर उसे बताता है कि ये इन्फॉर्मेशन एकदम सही है और ये दोनों भाई बहन ह्यूमन ट्रैफिकिंग भी करते हैं। तब निखिल कहता है कि अभिषेक को हमसे कुछ तो चाहिए होगा। अब अभिषेक बाणे का फोन फिर से आता है और वो कहता है कि मैं बाला बाणे का साथी नहीं हूँ, लेकिन अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हें उस तक पहुंचा सकता हूँ। तब ईरा कहती है कि तुम ऐसा क्यों करना चाहते हो। तब अभिषेक कहता है कि मुझे अपना नाम साफ कराना है और इन इल्जामों से भी बचना है। अब ईरा पूछती है कि कौन है साथीदार। तब अभिषेक कहता है कि पहले तीन डील सुनो। पहली डील है मुझे ट्रेस मत करना क्योंकि कर ही नहीं पाओगे। दूसरी, आज रात गोपाल के साथ मेरी डील होने वाली है और तुम उस समय उन्हें आकर रंगे हाथ पकड़ सकते हो और ये गोपू ही मेरे बाबा को लड़कियां सप्लाई करता था। और तीसरी डील है कि जैसे ही पुलिस को गोपू और साथीदार का नाम मिलेगा तब तुम सब लोग मेरा पीछा छोड़ दोगे। साथ ही वो कहता है कि अब कोई भी प्लान चेंज नहीं होगा क्योंकि अगर उन लोगों को कोई भी भनक लगी तो वो मुझे और वहाँ सारी लड़कियों को मार देंगे, इसलिए आप डिसाइड करके मुझे जल्दी बता देना। फोन रखते ही ईरा का जूनियर कहता है कि लोकेशन तो मिल गई है, लेकिन ईरा कहती है कि इतना पागल नहीं है वो जो हमारे ऐसे ही हाथ लग जाएगा। अब तक तो वो वहाँ से भाग चुका होगा। फिर निखिल और ईरा डिसाइड करते हैं कि हम ये रिस्क लेंगे ताकि सच सामने आए। इसके बाद ईरा फोन पर समित से बात करती है कि तुम इस समय कहाँ पर हो, और वो कहता है कि बहुत जरूरी काम से बाहर आया हूँ। तब ईरा कहती है कि ठीक है, लेकिन अपना ख्याल रखना। यह कहकर ईरा रोने लगती है क्योंकि उसे डर था कि अभिषेक को कहीं कुछ हो ना जाए। इधर हम समित पटेल को घर में देखते हैं, जहाँ उसकी माँ पूछती है कि ये रूपाली सलगांवकर जो मरी है उससे तो तुम्हारा कोई लेना देना नहीं है ना। समित कहता है कि मैं किसी रूपाली को जानता भी नहीं हूँ। यहाँ प्राची अब एसआरआई पर रिसर्च करती है और उसे याद आता है कि उस आदमी ने आकर पैसे दिए थे और लॉकेट देते हुए कहा था कि ये अभिषेक के लिए है, और प्राची को वहाँ एसआरआई की वेबसाइट भी मिल जाती है। इधर अभिषेक और विकास अंदर जाकर क्या क्या करना है उसका प्लान बनाते हैं, लेकिन विकास कहता है कि तू बस पुलिस को एड्रेस दे दे, वो खुद ही देख लेंगे। लेकिन अभिषेक कहता है कि ये आखिरी बार है, इसके बाद मैं आजाद हो जाऊंगा। फिर अभिषेक ईरा को फोन करता है और वो कहते हैं कि हाँ हम रेडी हैं। अभिषेक कहता है कि जैसे ही मुझे लोकेशन पता चलेगी मैं तुम्हें बता दूंगा और तुम सब आ जाना। अब अभिषेक डॉक्टर पटेल से पैसे लेता है तो डॉक्टर पटेल कहता है कि मुझे तो डर लग रहा है, लेकिन अभिषेक कहता है कि मुझ पे और कोई चारा भी नहीं है क्योंकि गोपाल ही है जो मुझे बाबा के साथी तक पहुंचा सकता है, और वो वहां से चला जाता है। अब गोपाल का नाम सुनने के बाद डॉक्टर पटेल कुछ सोचते हैं और अपने लॉकर से एक फोन निकालते हैं। फिर सीन फ्लैशबैक में जाता है जहां डॉक्टर पटेल समित की कार को साफ कर रहे थे। तब समित के फोन पर किसी गोपाल का फोन आता है और वो उन्हें कुछ बताता है जिसके बारे में हमें आगे पता चलेगा। अब हम प्राची को देखते हैं जो ऑटो में बैठकर कहीं जाने लगती है और उसके पीछे समित भी लगा हुआ था और प्राची सीधा समित पटेल के घर ही आती है उन्हीं डॉक्टर पटेल से मिलने। अब प्राची को अपने घर पर जाता हुआ देखकर समित पटेल के तो होश उड़ जाते हैं कि कहीं इसने मुझे पहचान तो नहीं लिया। और यहीं पर एपिसोड फोर खत्म होता है। एपिसोड फाइव की शुरुआत में हमें फ्लैशबैक दिखाते हैं जहां बाला बाणे और समित पटेल बैठे थे और वहीं एक लड़की बोरे में छटपटा रही थी। तब समित कहता है कि इस बार आप मुझे मारने दो, लेकिन बाला बाणे कहता है कि नहीं, तो अभी इसके लिए तैयार नहीं है। पर समित तो जिद पर अड़ जाता है। तभी वहाँ कमरे में एकदम से विकास आता है और ये वही सीन था जब विकास ने आकर उस छटपटाती हुई औरत की बचपन में वीडियो बनाई थी और तभी उसके सामने बाला बाणे आकर कहता है कि ये तो बस एक हिरन है जिसे अभी मारूंगा और साथ में तू और मैं खाएंगे। ये देखकर विकास वहाँ से डर के मारे भाग जाता है। अब सीन प्रेजेंट में आता है जहां प्राची डॉक्टर पटेल से अभिषेक बाणे को अपने पास रखने के लिए thank you बोलती है और ये सब समित एक साइड से खड़ा होकर सुन रहा था। फिर हमें अभिषेक को दिखाते हैं जिसे गोपू का फोन आता है और वो कहता है कि एक एड्रेस भेजा है, वहाँ पैसा लेकर आ जा और जब तू मुझे पैसे देगा तब बताऊंगा कि तुझे मटेरियल कहाँ से मिलेगा। यहाँ प्राची डॉक्टर पटेल को उनके हॉस्पिटल के बैंड का स्केच दिखाती है और कहती है कि आपके हॉस्पिटल का ही कोई पेशेंट हमारे बाबा का साथी था, लेकिन डॉक्टर पटेल कहते हैं कि अब इतने सालों बाद मैं उसके बारे में कहाँ से पता करूं। तब प्राची कहती है कि प्लीज आप कैसे भी करके पता लगाइए और डॉक्टर पटेल कहते हैं कि ठीक है, जो भी हो सकेगा मैं करूंगा। फिर प्राची वहां से चली जाती है। अब क्राइम ब्रांच में ईरा निखिल के बारे में पूछती है कि वो इस समय कहाँ पर है, वो भी ऐसे टाइम पर जब हमें एक मिशन पर जाना है। तब हम निखिल को देखते हैं जो वही रिकॉर्डर लेने आया था जिसकी कुछ फाइल्स रिकवर हो गई थी। फिर निखिल जब उस रिकॉर्डर को चलाता है तो विकास का वही सवाल चलता है कि तुम अभिषेक बाणे से समित पटेल कैसे बन गए, और अब सच्चाई निखिल भी जान चुका था। इधर समित अपने माँ बाप से कहता है कि आपको मुझसे ये सब नहीं छुपाना चाहिए था। तब सीन फ्लैशबैक में जाता है जब समित कार चलाते हुए अपने फोन पर गोपू से बात कर रहा था। गोपू कहता है कि मेरे पैसे दे दे और अपना मटेरियल रोजी तेलकर को ले जा, क्योंकि काफी टाइम हो गया है इसे संभालते संभालते। तभी उसकी गाड़ी से अभिषेक टकरा जाता है, जिसके बाद हम सब जानते हैं कि समित कोमा में चला गया था। आप प्रेजेंट में समित अपने घर वालों पर भड़कने लगता है कि मुझे तो लगता है कि अभिषेक बाणे मुझे जान से मारने के लिए आया है, लेकिन उसके पापा कहते हैं कि ऐसा कुछ भी नहीं है, ये तो बस एक किस्मत का खेल था। इधर अभिषेक विकास को पूरा प्लान एक बार फिर बता देता है कि मेरे इशारे पर पुलिस को बुला लियो। यहाँ अब ईरा के हेड पूरी टीम को आज के मिशन के बारे में समझा रहे होते हैं और तभी वहाँ निखिल भी टाइम पर पहुंच जाता है। तब सर कहते हैं कि मिशन में थोड़ा चेंज है, हम अभिषेक बाणे को भी साथ में पकड़ेंगे क्योंकि सरपंच की किलिंग में तो वो भी वांटेड है। ये सुनकर ईरा कहती है कि सर ये तो धोखा हुआ। तो सर कहते हैं कि तुम मुझे मत सिखाओ, जो मैं कर रहा हूँ मुझे करने दो। और निखिल ईरा को देख रहा होता है कि शायद ये भी अभिषेक के बारे में सच जानती है। अब थोड़ी देर बाद ईरा निखिल के पास आती है और कहती है कि सर ये गलत कर रहे हैं और निखिल कहता है कि हाँ जरूर मिसिस अभिषेक बाणे। जिसके बाद ईरा निखिल को समझाती है कि मुझे पहले से नहीं पता था कि समित ही अभिषेक बाणे है और उसे ये आईडी किसने दी ये भी मैं नहीं जानती। आगे ईरा बताती है कि मुझे विक्टर के केस के दौरान ये सब पता चला। निखिल कहता है कि अब मैं उसे ऐसे आजाद नहीं घूमने दे सकता क्योंकि वो और भी खून कर सकता है। ईरा कहती है कि वो कोई हत्यारा नहीं है, मुझे बस तुम 24 घंटे दे दो। बाला बाणे के साथी का पता चलते ही अभिषेक बाणे आजाद हो जाएगा और यह कहकर वो वहाँ से चली जाती है। इधर अभिषेक पैसे लेकर बताई हुई जगह पर पहुंच जाता है और विकास को भी अलर्ट रहने के लिए कहता है। फिर गोपू का आदमी पैसे गिनकर कहता है कि हाँ ये पूरे हैं। तब गोपू बताता है कि तेरा मटेरियल ओसवाल बिल्डिंग में है, रूम नंबर 38 में, और ये सब बाहर विकास बैग में लगे रिकॉर्डर से सुनकर ईरा को मैसेज के जरिए बता देता है। फिर गोपू अभिषेक को आधा नोट देता है और कहता है कि वहाँ के सिक्योरिटी गार्ड को ये दिखाना, तुम्हारा मटेरियल मिल जाएगा। इधर पुलिस वाले एड्रेस पाकर उस लोकेशन की ओर निकल जाते हैं। फिर गोपू जैसे ही अभिषेक को साथीदार का फोटो देने वाला होता है तभी उस पे मिस्टर पटेल का ही फोन आता है, जो कहता है कि तू उस अभिषेक को मार दे, मैं तुझे दुगना पैसा दूंगा, और वो तो पुलिस वाले के साथ भी मिला हुआ है। ये सुनते ही गोपू फोटो को आग लगा देता है और फिर अपने साथियों से अभिषेक को खूब पिटवाता है और उसे पैसे वाले बैग में एक रिकॉर्डर भी मिलता है। यह देखकर गोपू कहता है कि तेरे बाप को पता चलता कि तू पुलिस वालों से मिला है तो वो उल्टा सबसे पहले तुझे ही जान से मार देता। यहाँ ईरा और उसके साथी मिलकर उसी बताई हुई लोकेशन पर पहुंच जाते हैं, जहाँ उनके ऊपर वहाँ के लोग हमला कर देते हैं और वहाँ भयंकर लड़ाई होती है, जिसमें ईरा निखिल की जान भी बचाती है। तभी ईरा को अभिषेक का ख्याल आता है और वो उसकी लोकेशन को ट्रेस करके उसी की ओर निकल जाती है। यहाँ आप गोपू अभिषेक को बांधकर अपने साथी से घासलेट लाने के लिए कहता है और बाहर गेट पर विकास भी ताका झाकी करने लगा था। तभी उसका साथी विकास के पास आता है और कहता है हाँ भाई कहाँ जाना है। तब विकास कहता है कि अरे गलत बिल्डिंग में आ गया और वहाँ से निकल जाता है। फिर गोपू अपने साथियों से कहता है कि हम अलग अलग निकलेंगे और रानी गैराज में मिलेंगे। तभी बाहर उसका साथी विकास को फिर से बिल्डिंग में देख लेता है और उसे मारने के लिए आने लगता है। तब विकास अपने चैनल से लाइव आकर बताता है कि मैं इस बिल्डिंग में फंस चुका हूँ, जल्दी से पुलिस भेजो वरना ये लोग मुझे मार डालेंगे। यहाँ पुलिस वालों को बंकर में कई सारी लड़कियाँ और बच्चे मिलते हैं जिन्हें गोपू ने ह्यूमन ट्रैफिकिंग के जरिए अपने पास रखा था।
वहीं उन्हीं बच्चों में सिन्हा का बेटा भी मौजूद था। इधर विकास को वो आदमी पकड़कर खूब मारता है और गोपू भी अब अभिषेक पर घासलेट छिड़क कर आग लगाने वाला होता है। तभी वहाँ ईरा उस पर बंदूक तान देती है, पर गोपू ईरा को ही पकड़कर उसे मारने लगता है। अब अभिषेक जैसे तैसे कर कर अपने आप को छुड़ाता है और ईरा की जान बचाता है। फिर जैसे ही वो गोपू को जान से मारने वाला होता है, तब ईरा उसे रोक लेती है और कहते हैं कि यहाँ पुलिस कभी भी आ सकती है, यहाँ से निकलो और ऐसी जगह छुपना कि मैं भी तुम्हें ढूंढ ना पाऊं। तब रोते हुए ईरा उसे वहाँ से भगा देती है कि तुम जाओ अभिषेक बाणे। जिसके बाद अभिषेक एक जगह पर बैठकर अपनी सारी यादों को याद करता है और खूब रोता है। और थोड़ी देर बाद ईरा भी उसके पास आती है और अभिषेक कहता है कि मुझे माफ कर दो कि मैंने तुमसे ये सब छुपाया था। तब अभिषेक कहता है कि मैं सिर्फ तुमसे ही प्यार करता हूँ। इधर सिन्हा को उसका बेटा भी मिल जाता है और यहाँ ईरा अभिषेक के हाथ से वॉच निकालने लगती है, पर अभिषेक कहता है कि कोई बात नहीं, आपसे हम एक दूसरे से कुछ भी नहीं छुपाएंगे। और फिर ईरा और अभिषेक दोनों साथ में मिलकर साथीदार को पकड़ने के लिए रेडी हो जाते हैं। यहीं पर एपिसोड 5 खत्म होता है। दोस्तों बाकी के 3 एपिसोड में हमारे सामने सारे राज खुलेंगे कि अभिषेक और ईरा समित पटेल की सच्चाई कैसे जानेंगे। ये वाली वीडियो ज्यादा बड़ी ना हो जाए इसलिए हम इसमें एक्सप्लेन नहीं कर पाए। अब बाकी के बचे एपिसोड हम कल ही एक्सप्लेन कर देंगे, इसलिए आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन दबा दीजिए। और अगर आपको हाल ही में आई काला पानी वेब सीरीज देखनी है तो ये वीडियो देख लीजिए।